भारत की दौरे पर आये संयोकतराष्ट महासभा के मनोनीत अध्यक्ष मोगेंज लाइके टॉफ्ट ने आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की प्रधानमंत्री ने कहा कि वो 25 सितंबर 2015 को होने वाले संबेलन में भाग लेने की योजना बना रहे हैं मुलाकात की दौरान प्रधानमंत्री ने सुरक्षा परिशत में सुधार और अंतराष्ट्रे आतंकवाद से लड़ने के लिए कानूनी पक्रिया को और मजबूत बनाने पर जोर दिया विदी आयोग ने एक एतिहासिक सिफारिश करते हुए आतंकवाद से संबंधित और देश के विरोध युद्ध छेड़ने जैसे मामलों को छोड़कर आने सभी अपराधों के लिए मृत्युदंड की सजा को खत्म करने की सिफारिश की है आयोग ने कहा है कि मौत की सजा को पीड़ितों को न्याय देने के लिए अंतिम उपाय मानने से पुनरवास और सुधार संबंधी न्याय के पहलू अपना महत्वखो बैठते है आम लोगों के लिए राहत की खबर है पेट्रोल और डीजल की कीमतों में कटोती की गई है पेट्रोल में दो रुपए और डीजल में 50 पैसे की कटोती की गई है नई कीमते आज आधी रात से लागू हो जाएंगी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने रामचरित मानस का विशेश डिजिटल संसकरन जारी किया आकाशवाणी द्वरा तयार किये गए इस डिजिटल स्वरूप के जरिये न सिर्फ देश बलकी विदेशं में भी मानस प्रेमी शोता इसका लाब उठा सकेंगे इस मौके पर प्रधान मंत्री ने आकाशवाणी की व्यापक पहुंच की प्रशन सकी साथ ही प्रधान मंत्री ने कहा कि अंतराष्ट्र योग दिवस ने भारत को वैश्विक मंच बदान किया है बिहार चुनाव को लेकर भारती जनता पार्टी के नितित्ववाले एंडिय के घटक दलों की नई दिली में बैठक हुई बिहार चुनाव के अंतराष्ट्र योग दिली में बैठक हुई अतनु सब्यसाची नाइक को बच्चों के परिजनों का गुस्ता छेलना पड़ा सुप्रीम कोट ने जैन समुदाय के धार्मिक रिवास संथारा को अवैध बताने वाले राजस्थान हाई कोट के आदेश पर अंतरिम रोक लगा दी है इसे पहले राजस्थान हाई कोट ने इस प्रथा को आत्महत्या जैसा मानते हुए दंडनीय माना था जिसके विरोध में दिगंबर जैन परिशद ने राजस्थान हाई कोट के फैसले को सुप्रीम कोट में चुनौती दी थी मदरसा चातरों के लिए कौशल विकास कारिकरम के तहट अलप संक्यक मामलों की मंतरी नजमा हबतुला और कृशी मंतरी राधा मोहन सिंग ने पहली पालेज परियोजना का आजपटना में शुभारम किया इस प्रशिक्षन कारिकरम को मौलाना अज़ाद नैशनल अकैडमी फॉर स्किल के तहट शुरू किया गया है प्रशिक्षन पाने के बाद इस से आसपास रहने वाली लड़कियां और मदरसे चातरों को भी रोजगार पाने में फायदा होगा करनाटा के मुख्य मंत्री ने प्रगतिशील कंनर विचारक और विद्वान म.म कालबुर्गी की उनके आवास पर हत्या किये जाने के मामले की CID से जांच कराने के आदेश दिये हैं उन्होंने कहा कि घटना बेहत निंदनिय है और दोशियों को किसी भी हालत में बक्षा नहीं जाएगा कालबुर्गी का आज अंतिन संसकार कर दिया गया केंडर शेहरी विकास मंत्री म.म किया नाइडू ने आंद्रे प्रदेश की निलोर जिले में बीपियल परिवारों की दस हजार से अधिक रामेर महिलाओं को प्रधान मंत्री सुरक्षा बीमा योजना उपहार में दी केंडर मंत्री ने इन महिलाओं के बीमे की जीवन परेंथ प्रेमियम की राशी अदा की प्रहार मंत्री नरेनरी मोदी ने रक्षा मंधन पर पर बेहनों को कम से कम एक सामाजिक सुरक्षा योजना उपहार में देने की अपील की थी शीना बोरा मर्जर केस में प्रमुकारोपी इंदराने मुखरजी और अन्य दो आरोपी इंदराने के पूर्व पती संजीव खन्ना और ड्राइवर श्याम राय को आज मुंबई की अदालत में पेश किया गया मुंबई पुलिस ने तीनों अभियुक्तों की रिमांट बढ़ाने की अपील की और अदालत ने इसे स्विकारते हुए तीनों आरोपियों की पुलिस हिरासत 5 सेतंबर तक बढ़ा दी है वित्यवर्ष 2015-16 की पहली तीमाही के जीडिपी आंकरे जारी हो चुके हैं अप्रेल से जून तीमाही में 7 प्रतिशत जीडिपी रही इस दौरान क्रिशी सेक्टर की वृत्धी दर 1.9 पीस दी रही है जबकि विनिरमान क्षेत्र 7.2 प्रतिशत की दर से बढ़ा श्रिलंका में इतिहास रचने से भारती क्रिकेट टीम में 7 विकेट दूर है कॉलंबो टेस्ट के चौते दिन 306 रन के विजे लक्ष का पीछा करते हुए श्रिलंका ने अपने 3 विकेट खो दिये है भारत के ओर से इशांथ ने श्रिलंका को 2 छटके दिये इससे पहले भारत ने अपनी दूसरी पारी में 274 रन बनाये थे BCCI और क्रिकेट दक्षन अफरीका ने खोशना की है कि भविशम में उनकी सभी दिवे पक्षिर सीरीज को महात्मा गांधी नेलसन मंडेला सीरीज के नाम से जाना जाएगा दोनों देशों के बीच टेस सीरीज फ्रीडम ट्रोफी के लिए खेरी जाएगी जो महात्मा गांधी और नेलसन मंडेला को समर्पित होगी बोर्ड ने कहा है कि इस सीरीज को इन दो महान नेताओं के नाम कर BCCI देश के हर नागरिक की ओर से उन्हें श्रिधांजली दे रहा है